आज समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव का जन्मदिन है। अखिलेश यादव एक ऐसा नाम है जिसे यूपी में बच्चा-बच्चा तक जानता है। पिता मुलायम सिंह यादव ने 27 साल पहले जिस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी, उसकी विरासत अखिलेश यादव ही संभाल रहे हैं। हालांकि पार्टी अपने इतिहास के सबसे मुश्किल दौर से गुजर रही है। पहले लोकसभा चुनाव में मिली करारी हार और फिर मायावती का गठबंधन तोड़ देना। लेकिन बावजूद इसके सपा नेताओं को पूरी उम्मीद है कि अखिलेश के नेतृत्व में पार्टी एक बार फिर वापसी करेगी। लेकिन इस वीडियो में ना तो हम लोकसभा चुनाव की बात करेंगे और ना ही सपा बसपा गठबंधन की। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे टीपू यूपी का सुल्तान बना। अखिलेश यादव देश की राजनीति का चमकता हुआ चेहरा है। 2012 में जब समाजवादी पार्टी को यूपी की सत्ता मिली तो परिवार के इस टीपू को मुलायम सिंह ने उत्तर प्रदेश का सुल्तान बना दिया। वो सबसे कम उम्र में प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। इसके बाद अगला विधानसभा चुनाव यानी 2017 चुनाव से पहले अखिलेश ने खुद को पार्टी का सरताज भी घोषित कर दिया। अखिलेश यादव का जन्म 1 जुलाई 1973 को इटावा जिले में सैफई गांव में हुआ। अखिलेश मुलायम सिंह यादव की पहली पत्नी मालती देवी की इकलौती संतान है। उनकी पढ़ाई राजस्थान के धौलपुर में सैनिक स्कूल धौलपुर से हुई। इसके बाद उन्होंने कर्नाटक के मैसूर में एसजे कॉलेज से इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। वो विदेश भी पढ़ने गए और ऑस्ट्रेलिया के सिडनी विश्वविद्यालय से डिग्री ली। अखिलेश यादव ने डिम्पल से 24 नवंबर 1999 को शादी की। उनके तीन बच्चे हैं, बड़ी बेटी अदिति और बाकी दो बच्चे अर्जुन और टीना जुड़वा हैं। अखिलेश की शादी उस वक्त हुई थी जब उनके पिता ने 1999 का लोकसभा चुनाव कन्नौज और संभल सीट से जीता था। इसी वक्त अखिलेश को राजनीति में लॉन्च किया गया और मुलायम सिंह यादव ने कन्नौज सीट खाली कर दी। कन्नौज लोकसभा सीट खाली होने के बाद 2000 में यहां उपचुनाव हुए। अखिलेश यादव ने इस चुनाव में भाग्य आजमाया और पहली ही कोशिश में जीत गए। उन्होंने बसपा उम्मीदवार को 50,000 वोटों से ज्यादा अंतर से हराया। 2004 के आम चुनाव में भी अखिलेश यादव ने कन्नौज सीट से चुनाव लड़ा और बीएसपी के ठाकुर राजेश को एक तरफा तौर पर हरा दिया। 2009 में भी अखिलेश की जीत का सिलसिला नहीं रुका और उन्होंने कन्नौज सीट से ही बीएसपी के महेश चंद्र वर्मा को शिकस्त दी। इसी साल उन्होंने फिरोजाबाद सीट पर हुए उपचुनाव में भी जीत दर्ज की। हालांकि बाद में ये सीट खाली कर दी गई। 2012 में विधानसभा चुनाव में अखिलेश यादव ने पूरे प्रदेश की यात्रा की। समाजवादी पार्टी को 224 सीट के साथ पूर्ण बहुमत मिला और मुलायम सिंह यादव ने बड़ा फैसला लेते हुए अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला किया।
इस तरह महज 38 साल की उम्र में अखिलेश यूपी के 33वें मुख्यमंत्री बने। सबसे कम उम्र में मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड भी अखिलेश के ही नाम है। विवादों से अखिलेश यादव का नाता कम रहा है। हालांकि 2013 में पश्चिम यूपी का मुजफ्फरनगर दंगा उनके कार्यकाल पर बड़ा दाग है। स्पोर्ट्स में उनकी काफ़ी रुचि है। अक्सर वो सार्वजनिक तौर पर खेलते हुए नजर आए हैं। वो खुद इसका न सिर्फ जिक्र करते हैं बल्कि तस्वीरें भी शेयर करते रहते हैं।